नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आपने यूट्यूब के ऊपर बहुत सारी ऐसी ब्लिंकिंग एलईडी के Circuit देखे होंगे, लेकिन वहाँ पर जो है आपको पूरी डिटेल नहीं देते जिस तरीके से डिटेल आपको चाहिए। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, देखिए एक 12 वोल्ट की एलईडी ली मैंने, यहाँ पर एक कैपेसिटर लिया, कैपेसिटर है हमारा देखिए 470 35 वोल्ट, यहाँ पर आप 25 वोल्ट भी ले सकते हैं। ये आपका एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है क्वार्टर वाट 220 ओम। तो ये देखिए इसके कनेक्शन कैसे हैं। देखिए कैपेसिटर का जो पॉजिटिव पॉइंट है वो हमारा जो रिले है उसका बीच वाले पॉइंट पे है। फिर इसका जो नेगेटिव पॉइंट है यहाँ पर देखिए कोने वाली पिन पे लगा हुआ है, जहाँ से तीन पिन होती है वहाँ पर वायरिंग होगी है। और देखिए कैपेसिटर के ग्राउंड से सीधा एलईडी रेजिस्टेंस जो है वो हमारे इस पिन पे आ जाएगी। इस तरीके से देखिए 12 वोल्ट की ये एलईडी है हमारी। तो देखिए एक एलईडी का पॉजिटिव इधर वाली हमारी जो रिले है उस पर आ जाएगा, दूसरा पॉजिटिव रिले की सामने वाली पिन पे आ जाएगा दूसरे वाले पे, और जो नेगेटिव वाले पॉइंट है हमारे एलईडी के वो हमारे नेगेटिव के सारे वायर एक ही जगह आ जाएंगे। ये देखिए सारे वायर एक ही जगह कॉमन आ गए हमारे इस तरीके से। और देखिए अब इसके अंदर यहाँ पर हम 12 वोल्ट देंगे। ये देखिए पॉजिटिव हमारा कैपेसिटर के पॉजिटिव पे आ गया और नेगेटिव यहाँ आ गया। तो देखिए मैं कनेक्शन कुछ पास से दिखा देता हूँ जो आपको एकदम क्लियर समझ में आ जाए। देखिए अब देखिए इसके अंदर सबसे ज़्यादा दिक्कत क्या होती है वो मैं आपको दिखाता हूँ। अब देखिए पहले मैं इसको यहाँ पर आपको देखिए 12 वोल्ट से चला के दिखाता हूँ, और आप चाहे तो इसके अंदर बैटरी से भी चला सकते हैं 12 वोल्ट की। अब देखिए मैं इसको ज़रा चला के दिखाता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर, अब इसके अंदर ये देखिए इसके अंदर ये जल्दी जल्दी ब्लिंकिंग ब्लिंकिंग हो रहे हैं। यहाँ पर अगर दो एलईडी का आप यूज करते हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि यहाँ पर स्लो हो या फास्ट हो, क्योंकि किसी भाई को फास्ट में ये जो ब्लिंकिंग हो रहे हैं वो चाहिए, किसी को स्लो में चाहिए, तो वहाँ पर आप क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, कैपेसिटर की जो एमएफडी होती है, देखिए कि ये कैपेसिटर है हमारा 1000 यूएफ 35 वोल्ट, वोल्टेज आप 25 भी ले सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा भाइयों को दिक्कत क्या होगी, अब देखिए मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर बहुत से भाई सोचते हैं कि मैं दो एलईडी को लगाऊं जो तेज ब्लिंकिंग हो, और बहुत से भाई सोचेंगे कि मैं दो एलईडी लगाऊं जो धीरे धीरे हो। तो वहां पर आपको क्या करना होगा, कैपेसिटर की एमएफडी को कम या ज़्यादा करना होगा, और उससे ही उसके अनुसार जो है आप एलईडी को कंट्रोल कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये ब्लिंकिंग हो रही है, ये देखिए एलईडी। अब मैं क्या करूंगा, देखिए यहाँ पर 470 यूएफ capacitor लगा हुआ है और मैंने यहाँ पर 1000 यूएफ लगा दिया, यानी कि ये कम से कम 1500 के आसपास हो जाएगा, 1500 एमएफडी। अब मैं जैसे ही कैपेसिटर के ऊपर इसको जोड़ूंगा तो यहाँ पर देखिए एलईडी जो है वो स्लो हो जाएगी। ये देखिए अब स्लो हो गई, और जैसे ही हटाऊंगा फिर स्पीड हो जाएगी।
तो यहाँ पर सारा जो ब्लिंकिंग का काम है वो है कैपेसिटर का, कि कैपेसिटर आप एमएफडी जिस हिसाब से रखेंगे उसी हिसाब से इसकी जो एलईडी है वो काम करेगी। ये देखिए, अगर आप थोड़ा सा एमएफडी को और ज़्यादा कर देंगे तो एलईडी जो है थोड़ी और स्लो हो जाएगी। तो इस तरीके से आप जो है इसको यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों मैंने ना बहुत वीडियो देखे है यूट्यूब पे, लेकिन वहाँ पर ना पूरी डिटेल वाली जानकारी बहुत कम चैनलों पे देखी है मैंने। तो इसलिए मैंने सोचा आपको एक डिटेल में जानकारी दूँ कि कैपेसिटर का इसमें यूज़ होता क्या है, कैसे इसको यूज़ करेंगे। और इसीलिए मैंने आपको ये वीडियो बना के दिखाया कि कैपेसिटर की एमएफडी को कम या ज़्यादा करके आप इसकी ब्लिंकिंग को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और Circuit आपने देख ही लिया है, तो देखिए बहुत ही आसान Circuit है, कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। और मैं सारे कंपोनेंट के बारे में बता देता हूँ। देखिए 220 ओम का रजिस्टेंस है, आप क्वार्टर वाट भी लगा सकते हैं, हाफ वाट भी लगा सकते हैं, वन वाट भी लगा सकते हैं। और यहाँ पर जो रिले है वो मैंने 12 वोल्ट का लिया है। ये देखिए, अगर आप इसके ऊपर जो है पाँच वोल्ट का या चार वोल्ट का एलईडी लगाओगे तो चार वोल्ट या पाँच वोल्ट का ही आपको रिले लगाना पड़ेगा। और यहाँ पर देखिए कैपेसिटर लगा हुआ है हमारा, ये हमारी बारह वोल्ट की एलईडी है। तो दोस्तों मेरी ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, बेल के आइकन को ज़रूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।